तो जहें दोस्तों मेरा ना मैं अतुल और स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चनल अतुल टेक बजर में दोस्तों यहां पे दोस्तों मैंने मैनुवली अपडेट कर लिया है और क्या कुछ खास फीचर्स आये हैं यही जानेंगे इस वीडियो में दोस्तों वीडियो से ही डाउनलोड करियेगा क्योंकि अगर पीच में किसी का फोन आता है या फिर डिसकनेक्ट होता है तो यूसी ब्राउजर में आप आगे अपडेट कर सकते हो और क्रोम ब्राउजर से करोगे तो आपको फिर से करना पड़ेगा तो यूसी ब्राउजर में प्रिपैर कर रह तो यहां देखेंगे कि वर्थन भी चेंज होता है कि नहीं और security page update अगस्त का है यहां पे दूस्तों software update में भी मैं जाके आपको यहां पे update दिखा देता हूँ जो पहले बाला 8.13 है और इसमें जो features आपको मिले थे यह आप देख सकते हो तो यहां पे जो latest feature है हम उसके बारे में बात कर लेते हैं अपडेट के बाद दूस्तों यही सारे features हमें देखने को मिलने वाले हैं basically आपे camera section में काफी जादा improvement किया गया है तो यहां पर मैं आपको बता देता हूँ कि यह जो file है मैंने download किये 2.5gb की यहां पर अगर सेक्शन में download करोगे और फिर Chrome browser से तो आपके download में पड़ी रहेगी और मैंने यहां पर UC browser से डाउनलोड किये तो यहां पर UC browser का एक folder बढ़ा होगा उसमें यह file आपको देखने को मिल जाएगी 2.5gb की अगर आपने यहां रखा है तो की बात नहीं है लेकिन यहां उठा के इसको cut करके root directory में paste करते हैं तो यहां पर आपको जब आप manually update करोंगे तो काफी अच्छा रहेगा तो मैं यहां से इसको यहां से उठा की root directory में रखने वाला हूं याने की phone memory में यहां पर दोस्तों मेरे पास कोई card नहीं है इसलिए मैंने आप इसको phone memory में रखा है आप इसे अगर आपक नहीं कि आपके mobile के battery 30% से ज्यादा होने चाहिए आप देख सकते है smart lock वाला feature से यहां पर देखने को मिलता है चुकि नहीं वाले color OS और जो अभी latest update आ रहे है उसमें आपको देखने को मिल जाएगा तो यहां पर मैंने जो device से switch off totally कर दिया मैं एक एक process बता रहा हूं दूस्त आपका mobile safe mode में start नहीं होता है इस प्रोसेस में थोड़ा सा time लगता है इसलिए में यहां पर continue भी यहां पर escape नहीं कर रहा हूं आपको directly दिखा रहा हूं ताकि आप update करो तो अच्छे से आपको update हो जाए यहां पर आपको English लिखाएगा English पर आपको click कर देना और install from storage device पर password है आपको सही password यहां पर डाल करना है और उसके बाद एक अलग step आ जाएगी यहां दोस्तों मेरी मोबाइल में memory card नहीं है इसलिए memory card नहीं दिखा रहा है इसलिए phone stories दिखा रहा है तो phone stories में मेरी यहां पर फाइल पड़ी हुई है उपर की तरफ आपको दीख रहा होगा 1911 तो यही जो फाइल है यहां पर आपको क्लिक कर देना है जैसे दुस्तों आप इस पर क्लिक करोगे यहां पर update का option आजाएगा यहां पर आपको okay की बटन पर क्लिक करना है बस updating process जो है आपकी चालू हो जाएगी थोड़ी देर बाद इसमें थोड़ा सक टैम लगेगा थोड यहां पर 8.14 में update हो जाएगा दोस्तों जो device है वहां पर update हो चुकी है मैं आपको setting section में जाके दिखा देता हूं यहां पर आपको about section में अगर मैं जाके दिखा देता हूं तो यहां पर आप देखोगी की 8.14 यहां पर हो गया है और September का security page update यहां पर आपको देखने को मिलता करेंगे अब देख सकते हो यहां पर आपको देख सकते हो कि यहां पर security page update हम को मिल चुका है और system वगरे जो improvement हुआ है वो मैं आपको बात में बताऊंगा और flashlight का बोला है की flashlight थोड़े अच्छी हुए तो देख सकते हैं यहां पर flashlight थोड़ा सा अच्छा हुआ है मैं आपको photo खिच के दिखा दूगा रात में कैसी photo आती है flash के साथ sample मैं आपको वीडियो के लास्ट में दिखा दूगा और यहां पर camera section में भी बहुत सारे changes हुए है जो भी changes हुए है इसके रिगारिंग मैं आप फोटो खिच के आपको वीडियो के लास्ट में दिखा दूँगा तो य जैसी मैं video में click करता हूं तो थोड़ी सी screen वाइड हो जाती है पहले यह ऐसा नहीं होता था अभी जो है screen थोड़ी सी वाइड हो जाती है और यहां पर एक और अपडेट आया है night side वाला option है कि रात में अगर फोटो कीचते है तो कुछ dark वाला option है जो यहां पे colors को थोड़ा अच्छी आती है तो यहां पर जो अपडेट है काफी अच्छा है system improve हुआ है और camera section में भी काफी वर्क किया गया है तो चलिए फिर दोस्तों फड़ा फड़ से देख लेते हैं कुछ फोटो सेंपल्स कि अच्छी आती है दोस्तों यह था कुछ वीडियो रियाल मी 5 के 8.14 के रिगार्डिंग अपडेट के रिगार्डिंग और यहां पे दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि मैं परफॉर्मेंस से रिडेटेट भी एक वीडियो बनाओ तो मझे कमेंट से चलू करेंगा तो दोस्तों इस वीडियो मे बनाओ झाल यहां जूर्मेंस से घख जाँ खबाद वीडियो जाँ प का लाई में एक वीडियो बनाओ पiqué दोस्तों अगर से चलू लोस्तों शाहते हैं कि मैं यहां नहां परफॉर्मेंस से तोस्तों इस जाए टकुछ वीडियो जार्श भीडियों जाष्मेंस से ट्ज़